नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम सीए RAJENDRA ARORA है और आज एक बार फिर हमारे साथ हैं CA Archana Jain ma'am और आज हम मैडम के ही ऑफिस में ये रिकॉर्डिंग कर रहे हैं।
Thank you sir. Thank you sir.
आ, दोस्तों आज हम इकट्ठा हुए हैं GST में एक और बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक को डिस्कस करने के लिए। हालांकि ये GST से भी रिलेटेड है और SERVICE TAX से भी रिलेटेड है, अर्स्टवाइल रिजीम से भी रिलेटेड है। दोस्तों यहाँ पर सवाल ये आता है कि अगर मान लीजिए मैंने कोई इनवॉइस SERVICE TAX regime में रेस किया या वीएटी रिजीम में रेस किया और उसकी पेमेंट जो है वो मुझे तीस जून तक नहीं आई और वो पेमेंट आई पोस्ट तीस जून, मतलब GST रिजीम में आज अभी, तो उस पेमेंट के ऊपर, क्योंकि वहां पर मैंने टैक्स पे नहीं किया SERVICE TAX में, तो उस पेमेंट के ऊपर क्या मुझे टैक्स अब पे करना है, SERVICE TAX पे करना है या GST पे करना है? आज का हमारा यही सवाल है। मैडम से रिक्वेस्ट करते हैं कि मैडम आप प्लीज आगे बढ़ाएं।
बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है और सबसे पहले सर बहुत ही खुशी की बात है, अल्टीमेटली पेमेंट आई तो सही। अब सिचुएशन क्या है, जैसे सर ने बताया, हमने सर्विसेज पहले प्रोवाइड कर दी या गुड्स हमने पहले सेल कर दिए, इनवॉइस हम इशू कर चुके हैं और उस टाइम पे हमारे पास पेमेंट नहीं आई। पेमेंट आई है हमारे पास एक जुलाई दो हज़ार सत्रह के बाद। अब पेमेंट आई है, ऑब्वियसली अगर मेरे पर टैक्स की लायबिलिटी है तो मुझे टैक्स पे करना है। अब मेरे पास में एक जुलाई दो हज़ार सत्रह के बाद में दो रास्ते हैं। वो दो रास्ते क्या हैं, या तो मैं उसके ऊपर मैं SERVICE TAX पे करूं या फिर मैं उसके ऊपर मैं GST पे करूं। अब दूसरा सवाल आता है कि जो कि बहुत अहम सवाल है, आज अगर मैं SERVICE TAX पे करती हूँ तो कल जब मेरी GST ऑडिट होगी या GST स्क्रूटनी होगी तो उसमें क्वेश्चन आएगा कि ये पैसा तो आपका GST रिजीम में आया था, आपने इस पे SERVICE TAX क्यों दिया। अब अगर मैं GST पे कर दूं तो कल जब मेरी SERVICE TAX ऑडिट होगी, असेसमेंट होगी, तब मुझे SERVICE TAX वाले ऑफिशियल्स कहेंगे मैम आपने इतने अमाउंट के ऊपर में जो है वो SERVICE TAX पे नहीं करा, मेरे पे इंटरेस्ट, पेनल्टी, ये सब चार्जेस अलग से आएंगे और हो सकता है वो सब देने के बावजूद मेरे पास में GST को वापस रिफंड करने का प्रोविजन खत्म हो चुका हो, टाइम बार हो चुका हो।
बिल्कुल ठीक बात मैम, बहुत क्लियरली आपने बहुत क्लेरिफाई किया अच्छे से मैम। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि ये जो सिचुएशन है, अब दो ही ऑप्शन जैसा मैम ने बताया, या तो आप SERVICE TAX पे करो या GST. अब इसको समझने के लिए हम थोड़ा सा लीगल बैकग्राउंड में जाते हैं, लॉ की बैकग्राउंड में जाते हैं कि लॉ एक्चुअली क्या कहता है। तो हमें दोनों लॉ समझने पड़ेंगे दोस्तों, SERVICE TAX लॉ भी और GST लॉ भी। SERVICE TAX लॉ में दो रेलेवेंट रूल्स यहाँ पर एप्लीकेबल होते हैं और वो है एक SERVICE TAX रूल और एक है point of taxation rule. Service tax rule में आपको दोस्तों याद होगा कि हमारे पास एक फैसिलिटी थी कि रूल सिक्स में प्रोवाइजो थर्ड में कि अगर आप इंडिविजुअल हैं या पार्टनरशिप फर्म है तो आप और आपकी पचास लाख रुपए से रिसीट्स कम है प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में, तो आप रिसीट बेसिस पर जब जब पैसे आए, SERVICE TAX का पैसा कलेक्ट हो, आप टैक्स पे कर दीजिए, ये आपके पास फैसिलिटी अवेलेबल थी।
Point of taxation rule three जो ये कहता था कि आप इनवॉइस करें या receipt of payment, whichever is earlier point of taxation उस समय होगा। और पॉइंट ऑफ टैक्सेशन का मतलब है जिस समय लायबिलिटी टू पे अराइज होती है, लेकिन SERVICE TAX रूल ने उस लायबिलिटी टू पे को डेफर कर दिया था। लायबिलिटी तो अराइज हो गई, लेकिन उस लायबिलिटी को, उस चार्ज तो क्रिएट हो गया, लेकिन चार्ज को पेमेंट के लिए डेफर SERVICE TAX रूल ने कर दिया था। GST में मैडम क्या पोजीशन है इसकी?
सर GST में अगर मैं बात करूं, सबसे पहले SERVICE TAX में था, टैक्स कब लगता था? सर्विस के प्रोविजन पे। वैट कब लगता था? सेल पे। लेकिन आज अगर मैं GST की बात करूं तो GST में हर चीज के लिए एक ही वर्ड है, वो है टैक्सेबल सप्लाई। और मेरे पास दो चार्जिंग सेक्शन है, सेक्शन नाइन और सेक्शन टेन। अब आज मैंने सर्विस जो दी है वो तो उसमें कवर हो जाएगी, बट इसमें क्या है, सर्विस मेरी प्रोविजन हो चुकी है already pre G S pre G S T regime के अंदर, तो मेरे पे सेक्शन नाइन और सेक्शन टेन दोनों एप्लीकेबल नहीं होंगे।
नहीं होते।
अब मेरे पास दूसरा क्या प्रोविजन बचता है, क्योंकि ये ट्रांजिशनल क्रेडिट, ट्रांजिशनल ट्रांजैक्शन है जिसमें मैंने कुछ हिस्सा मेरा पहले हो चुका है और जो एक अहम हिस्सा यानी अमाउंट मेरे पास में पोस्ट GST आया है, तो यानी अब मेरे पे ट्रांजिशनल प्रोविजन एप्लीकेबल होंगे। Section one forty two A, one forty two B वो बात करता है, वन फोर्टी टू ए बात करता है गुड्स की, one forty two eleven A, correct sir, one forty two eleven A वो बात करता है गुड्स की और one forty two eleven B बात करता है सर्विसेज की।
one forty two eleven A services की।
और वो शुरू ही होता है नॉटविथस्टैंडिंग से, यानी कि यही सेक्शन प्रिवेल करेगा बाकी किसी सेक्शन पे। तो वो कहता है कि जहां पे ट्रिगर या लेवी या चार्ज हो चुका है किसी प्रीवियस सेक्शन में, चैप्टर फाइव या वीएटी के अंदर, उस वाले प्रोविजन, उस वाले ट्रांजैक्शन के ऊपर मैं GST रिजीम के अंदर टैक्स नहीं लगा सकती, यानी वो सेम ट्रांजैक्शन को मैं दोबारा टैक्स यहाँ नहीं कर सकती, ये सेक्शन कहता है।
हम्म ओके, तो इसका मतलब ये हुआ दोस्तों, अगर हम इन सारे प्रोविजंस को इकट्ठा पढ़ें जो SERVICE TAX के मैंने बात की और GST की मैडम ने, कि सारे प्रोविजंस को इकट्ठा पढ़ें तो GST का प्रोविजन हमें रिलीफ देता है section one forty two eleven B में कि अगर कोई भी सर्विस जिसके ऊपर लेवी जो है chapter five of finance act मतलब SERVICE TAX लॉ में लेवी हो गया हो, और लेवी कब होगा? पॉइंट ऑफ टैक्सेशन के हिसाब से। और पॉइंट ऑफ टैक्सेशन क्या कहता है उसका कि जब भी इनवॉइस या रिसीट जो भी अर्लियर हो, और इनवॉइस तो हम SERVICE TAX रिजीम में कर चुके हैं। अब फॉर एग्जांपल मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं, मैंने एक ऑडिट का बिल किया जो कि मैंने दो हज़ार सोलह में बिल किया और उसकी पेमेंट मुझे जो है वो तीस जून दो हज़ार सत्रह के बाद आई।
करेक्ट
अब बिल तो मैंने कर दिया, लेकिन मैं पचास लाख रुपए से कम की रिसीट वाला चार्टर्ड अकाउंटेंट और मैंने तो रिसीट बेसिस पर SERVICE TAX देना था। अब लेवी लेकिन जो है पॉइंट ऑफ टैक्सेशन के हिसाब से लेवी तभी हो गया था जब मैंने इनवॉइस कर दिया था, और section one forty two eleven B मेरी रिलीफ के लिए है कि अगर लेवी पुराने सेक्शन में हो गया है, पुराने लॉ में हो गया है, तो फिर उसमें GST पेबल नहीं होगा।
कर दिया
तो इसका मतलब मैडम क्या आपका फाइनल ओपिनियन क्या है अब इसके ऊपर?
सर। अगर हम सारे प्रोविजंस को एक साथ पढ़ें जहाँ पे हमारे रूल्स क्या कहते हैं, करंट रिजीम क्या कहती है, करंट टैक्सेशन लॉ क्या कहता है और हमारा पुराना रिजीम क्या कहता है, और जहाँ पे हमें लेवी सबसे पहले चेक करना होगा। तो I think मेरा जो ओपिनियन है वो ये है कि it is a transaction where service tax has to be paid,
Okay, तो इसका मतलब हम ये डिसाइड करते हैं कि अगर कोई भी इनवॉइस जो कि SERVICE TAX रिजीम में रेस किया था, रियलाइजेशन अभी हुई है, तो उसके ऊपर GST नहीं SERVICE TAX ही पेएबल होगा, VAT payable.
और गुड्स है तो V A T V A T payable होगा।
सो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और अगर आपने अभी तक हमारा YouTube channel subscribe नहीं किया तो प्लीज कीजिए। Thank you very much for watching this video. Thank you, thank you ma'am.
Thank you, thank you.